दोस्तों तो आज हम समझने वाले हैं compression moulding के बारे में। देखिए इंजेक्शन मोल्डिंग, compression moulding, ये सारे एक साथ मैं समझा रहा हूं, तो प्लीज़ आप सीरीज़ पूरी देख सकते हैं इसकी। तो compression moulding में हम बात करते हैं तो ये किस तरह से होती है, ये एनिमेशन से आपको समझ आ जाएगा। और ये इसमें पार्ट्स कौन कौन से होते हैं सबसे पहले ये देख लें। तो compression moulding में हमारे पास ये है, हमारे पास अपर मूवेबल, तो ये मोल्ड हाफ क्या है, अपर मूवेबल, मतलब ऊपर वाला पार्ट है मूवेबल है। और ये हमारे पास चार्ज है जिसका हम प्रोडक्ट बनाना चाहते हैं, प्लास्टिक हम यूज कर रहे हैं तो इसमें प्लास्टिक है। लोअर फिक्स्ड हाफ, तो ये फिक्स्ड हाफ है, आप ये फिक्स रहता है, ये हिलेगा नहीं। और ये है इजेक्टर पिन, ये इसको यहाँ से निकालने के लिए पिन हमने दी हुई है। जब क्या करेंगे, ये देखिए हमारे पास इसको मूव करेंगे नीचे की ओर और कंप्रेस करेंगे। compression moulding में क्या करेंगे, कंप्रेस करेंगे भाई, कंप्रेस कर रहे हैं तो उसकी शेप चेंज होगी, उसकी शेप चेंज होगी। अब इसमें क्या होता है कि प्लास्टिक हमारे पास अगर हम सॉलिड यूज कर लेते हैं तो ये इतना अच्छा तरीके से अपना शेप को चेंज नहीं करेगा, इसलिए हम इसमें हीटर का भी यूज करते हैं। ऊपर वाला जो मोल्ड है हमारे पास अपर हाफ है, उसमें हम क्या करेंगे, हीटर का यूज करेंगे, जिसके कारण प्लास्टिक जो है हमारे पास वो अपनी फ्लेक्सिबिलिटी ज्यादा बढ़ा लेगा गर्म होने के बाद, तो हम उसको गर्म भी साथ साथ करेंगे। ओके, तो इसमें अलग से नहीं गर्म करते पहले से प्लास्टिक को, हम इसी के साथ प्रोसेस के साथ इसको गर्म कर देते हैं। देखो अलग अलग है, कहीं पे हमारे पास क्या होगा कि हमारे पास ये मोल्ड जो नीचे वाला है उसको गर्म करके रखेंगे ताकि ये गर्मी इसको मिल जाए। किसी मशीन्स में ये है कि ऊपर वाला जो मोल्ड है उसको गर्म करके यहाँ हीटर लगा के हम प्लास्टिक के साथ टच में लाते हैं, तो वो अलग अलग है अकॉर्डिंग टू रिक्वायरमेंट जैसा होता है। तो हमारे पास इस तरह से है compression moulding, यहाँ पे आएगा, ये शेप बना देगा और ये शेप हमारे पास बाहर निकल जाएगी और मोल्डेड पीस हमारे पास आ जाएगा। ओके, तो हम इसमें भी देखते हैं, तो ये देखिए इस तरह से शेप तैयार तैयार करनी है तो सिर्फ कंप्रेस करना है आपको। क्या करना है, कंप्रेस करना है। कंप्रेशन करके आप जैसा मर्जी शेप तैयार कर लो। अब मान लीजिए गूंथा हुआ आटा है, वो गूंथा हुआ ना, तो वो गूंथा गूंथने के बाद यहाँ रख दें तो जैसी मर्जी शेप बना लो। करते नहीं थे क्या बचपन में compression moulding बहुत किया आप लोगों ने, याद करो थोड़ा सा, है ना। हम तो लेके थोड़ा सा आटा हम उसको लगा लगा के उसमें कभी कोई शेप बना देनी, कभी कुछ बना देना, तो वो compression moulding कर रहे थे आप, लेकिन उस टाइम हमें नहीं पता था कि ये compression moulding कर रहे हैं आप। अब तो याद रह जाएगा वो। आप चाहे मम्मी जब आटा गूंथ रही होगी थोड़ा सा ले लेना, जो शेप करे दिल दिल करता है उस शेप में उसको आटे को ढाल लो, तो क्योंकि वो ढल सकता है उसी शेप में। तो ये हमारे पास compression moulding होती है, सिंपल सा है। तो compression moulding Is a process of molding in which a feeding material is placed into an open heated mold cavity. तो इसमें क्या कर देते हैं कि हम प्लास्टिक को रखते हैं ओपन हीटेड मोल्ड कैविटी के अंदर। तो इसमें ये लिखा हुआ है कि नीचे वाला जो है उसको हम पहले से गर्म करके रखेंगे ताकि प्लास्टिक ऊपर रखा जा सके और वो वो जो है हम अपनी उसको नॉर्मल कंडीशन में ला सकें, ऐसी कंडीशन में ताकि उसको चेंज करा जा सके। The mold is then closed with a top plug, तो ऊपर वाले प्लग से वो बंद कर देते हैं, and compressed with the large hydraulic press, और हाइड्रोलिक प्रेस से पूरा दबा देते हैं भाई उसको, in order to have the material contact all area of the mold. तो इससे क्या होगा, पूरे एरिया के साथ कॉन्टैक्ट में आएगा जैसा मोल्ड कैविटी है में हम चाहते थे। The charge cures in the heated mold, तो इसके बाद हीटेड मोल्ड में हमारे पास धीरे धीरे उसी चार्ज को ठंडा कर लेते हैं और ठंडा करने के बाद जब हमारे पास वो प्रोडक्ट बन जाता है उसको हम इजेक्टर पिन से बाहर निकाल लेते हैं। तो स्टेप्स हम देख लें तो स्टेप्स कौन से हैं, material is placed into mould, mould में रखते हैं, प्रोडक्ट इज हीटेड, तो गर्म कर लेते हैं until somewhat soft and pliable, और ताकि वो गर्म हो, जो सॉफ्ट बन सके। Hydraulic tool presses the material, hydraulic tool press करती है। Once the material is harden, जब वो हार्ड हो जाता है, has taken shape of the mold, it is ejected. जब वो मोल्ड की शेप ले ले उसको निकाल लो वहां से। ओके, तो रॉ मटेरियल की बात करें तो इसमें भाई साहब थर्मोसेटिंग प्लास्टिक और थर्मोप्लास्टिक दोनों मटेरियल हम इसमें यूज कर सकते हैं। ये इंपॉर्टेंट बातें होती हैं, लिख लिया करो। इसमें से प्रोडक्ट कौन कौन से बन सकते हैं, तो प्रोडक्ट की बात करें, कार टायर्स हो गए, रबर टायर हो गए, रबर गैस्केट्स होगी, सील्स होगी, हैंडल्स हो गए, इलेक्ट्रिकल कंपोनेंट्स हो गए, ऑटोमोटिव पार्ट्स हो गए और अदर वेरियस पॉलीमर्स, ये सब कुछ हमारे पास है compression moulding की हेल्प से हम तैयार कर सकते हैं। ओके, एडवांटेजेस की बात करें तो यहाँ पे ये सिंपल प्रोसेस है, बड़ी सिंपल सी प्रोसेस है। It involves lower tooling cost, tool की कॉस्ट कम पड़ती है। It is great for producing large items, तो लार्ज आइटम्स के लिए बड़ा अच्छा है, ठीक है, लार्ज और थिकर आइटम्स के लिए, पतले नहीं बना सकते इसे, तो थिकर आइटम्स के लिए। It can be good choice for insert moulding and multi colour moulding. Multi colour moulding आप बनाना चाहते हो तो आप इससे बना सकते हो। It it's it is cost effective for short production run, तो अगर छोटे आप मास प्रोडक्शन नहीं कर रहे हो, शॉर्ट प्रोडक्शन रन है तो बहुत ही अच्छा माना जाता है। ओके, डिसएडवांटेज की बात करें तो it has higher chance of post moulding cost, तो उसके बाद कॉस्ट जो पड़ती है मोल्ड करने के बाद वो कॉस्ट आप में महंगी पड़ सकती है। इट, क्योंकि उसके बाद फिनिशिंग करनी होती है भाई प्रोडक्ट की। It has slower processing time, तो प्रोसेसिंग टाइम इसका थोड़ा सा स्लो है। It is not suitable for all complex design, सारे कॉम्प्लेक्स डिजाइन के लिए नहीं है। एक साथ आप बहुत सारे मोल्ड्स तैयार करना चाहते हो, बहुत सारे प्रोडक्ट तैयार करना चाहते हो एक साथ में भी, एक बार में आए सारे प्रोडक्ट तैयार हो जाए, ऐसा नहीं है।
और आप कहोगे कि शेप इस तरह की अंदर घूम के इधर इधर जाए जाए, तो वो उस तरह का मोल्ड बनाना, उस तरह का डाई बनाना, वो बहुत मुश्किल काम हो जाता है। तो इंट्रिकेट पार्ट्स की बात करें या मुश्किल पार्ट्स की बात करें, वो यहाँ पे नहीं बनते हैं। इसमें सिंपल जो शेप्स होंगी वो आपके पास तैयार हो जाएंगी। ओके, आई होप कि ये चीज़ आपको समझ आ गई होगी। अगर समझ आई है तो एक बार कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं, और अगर आपने App Download नहीं किया तो यहाँ पे लिंक दे रहा हूँ, SSC JE की तैयारी कर सकते हैं मेरे साथ। Thank you so much, next video में फिर से मिलेंगे।